Dear students third language Hindi में आज हम अपना अगला टॉपिक पढ़ते हैं। सुमंजरी पुस्तक से पहला टॉपिक है हमारा री। री की मात्रा, री से बनने वाले शब्दों को आज हम पढ़ेंगे। देखिए बच्चों, री की मात्रा हम कैसे लिखते हैं? सी के जैसे। इंग्लिश में ए बी सी डी लिखते हैं ना तो इंग्लिश के सी के जैसे री की मात्रा हम लगाते हैं। री की मात्रा को हम शब्दों के अक्षर के खरीपाई के नीचे लगाते हैं, जैसा कि आप सभी शब्दों में देख रहे होंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। नृप नृप मतलब राजा, मृग मृग मतलब हिरण, वृक्ष वृक्ष मतलब पेड़, गृह गृह मतलब घर। तो इन शब्दों में हमने री की मात्रा लगाई। इसके अलावा भी बहुत सारे शब्द है, देखिए क्या क्या है। ऋषि, कृषि, कृपा, घृणा, घृत, मातृ, अमृत, कृपाल, आकृति, पृथक, कृपाण, हृदय, ऋषभ, मृदंग, दृढ़ता। तो बच्चों, ये थे हमारे री से बनने वाले शब्द। आइए आगे देखते हैं। अभ्यास, एक्सरसाइज। अब हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। नंबर एक में है, री की मात्रा वाले शब्दों को बोर्ड पर लिखिए। ये क्या है? यहाँ पर कुछ मिले जुले शब्द दिए गए हैं। हमें केवल री की मात्रा वाले शब्द अलग छांट कर लिखने हैं। तो वो कौन कौन से शब्द है? मृग, तृण, वृक्ष, कृषक, गृह, कृपा, घृणा, अमृत। तो ये सारे शब्द जो है हमारे री से बनने वाले शब्द हैं। नंबर टू में क्या है? चित्र देखकर नाम पूरे करें। हमें चित्र देखकर नाम पूरे करने हैं। क्या क्या है? पहले है वृक्ष, फिर है कृपाण, फिर है मृदंग, फिर है मृग और आखिरी में है ऋषि। तो ये हुआ हमारा। नंबर थ्री में क्या है? शब्दों को शुद्ध करके लिखें। बच्चों, यहाँ पर गलत शब्द लिखे हुए हैं, गलत री की मात्रा लगाई गई है, उन्हें हमें सही करके लिखना है। तो सही शब्द क्या क्या है देखिए। ऋतु, कृपा, अमृत, मातृ, ऋषि, गृह, वृक्ष, तृण। तो बच्चों, ये है हमारे शुद्ध शब्द।
अब देखिए, नन्ही कविता से हम एक और अपना टॉपिक पढ़ेंगे। हमारा अगला टॉपिक है गाय। गाय कविता हम पढ़ेंगे। देखिए क्या है। बड़े काम की गाय हमारी, भोली भाली प्यारी प्यारी, भूसा घास सभी कुछ खाती, हमको मीठा दूध पिलाती। तो ये कविता हमने पढ़ा। अब यह है आपका वर्कशीट होमवर्क। पहला क्या है? री से बनने वाले सभी शब्दों को अपनी कॉपी में लिखिए। दूसरा है अभ्यास एक और तीन अपनी कॉपी में लिखिए। और फिर है गाय कविता अपनी कॉपी में लिखिए और याद कीजिए। तो बच्चों, ये आपका होमवर्क है। इन सभी होमवर्क को आप अपने कॉपी में लिखिएगा और याद कीजिएगा। धन्यवाद।